हम सभी बढ़ते हुए तेल की कीमतों से परेशान हैं और हम चाहते हैं कि हमें सस्ते दर पर जो इलेक्ट्रिक वाहन हैं ये उपलब्ध हों। सारी पब्लिक की डिमांड यही है, लेकिन लेकिन इसमें दिक्कत ये है कि इनकी कीमत बहुत ही ज़्यादा है। यानी कि लोग चाह रहे हैं कि हम इलेक्ट्रिक वाहन ख़रीदें, लेकिन ये लोगों की पहुंच से बाहर है। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर निकल कर आ रही है परिवहन मंत्री के द्वारा, परिवहन मंत्री श्री नितिन गडकरी जी के द्वारा। यहाँ कहा गया है कि इलेक्ट्रिक वाहन अब पेट्रोल और डीजल गाड़ियों की कीमत में मिलने लगेंगे, यानी कि इंतज़ार ख़त्म होने वाला है, यानी कि हमें महंगे तेल से मिलेगा छुटकारा। पेट्रोल गाड़ी पर जीएसटी 48 परसेंट है, ये कहा गया है नितिन गडकरी द्वारा, जो परिवहन मंत्री हैं। पेट्रोल गाड़ी पर जीएसटी 48 परसेंट है और ElectricVehicles पर सिर्फ पाँच प्रतिशत, यानी कि उनके द्वारा ये कहा गया है कि लोगों की समझ में आने वाले समय में ये बातें दिमाग में घर ज़रूर करेगी कि जीएसटी अगर इतना है, यानी कि गवर्नमेंट इसको प्रमोट कर रही है ElectricVehicles को, ताकि लोग इस ओर आएँ, और जब लोग ख़रीदारी स्टार्ट करेंगे तभी इनकी कीमतें, जो इलेक्ट्रिक वाहन की कीमतें हैं, वे डाउन जाएंगी। अपने देश में ही 81% जो लिथियम बैटरी है उसका उत्पादन हो रहा है, यानी कि आत्मनिर्भर भारत की ओर कदम बढ़ रहे हैं। अगर लिथियम बैटरी का उत्पादन ज़ोर शोर से होने लगा तो आप मानकर चलिए कि गाड़ियों में जो जिनके पार्ट्स इनकी कीमत ज़्यादा है वो कम आएगी और ओवरऑल जो गाड़ी की कीमत है वो भी कम होगी। दो साल में हज़ारों चार्जिंग पॉइंट बनाए जाएंगे, यानी कि प्रदूषण से मुक्ति मिलेगी, ये कार्बन एमिशन कम होगा। कहने का मतलब ये है कि परिवहन मंत्री के द्वारा भरोसा दिलाया गया है कि दो साल में हज़ारों चार्जिंग पॉइंट्स बनाए जाएंगे, यानी कि ElectricVehicles की ओर भारत सरकार कदम बढ़ा रही है। आइए जान लेते हैं उनके द्वारा क्या कुछ कहा गया है। इलेक्ट्रिक कार की बिक्री को बढ़ाने के लिए सरकार हर संभव कोशिश कर रही है। फेम स्कीम के तहत इन वाहनों पर सब्सिडी दी जा रही है, जैसे हमने आपको बताया। हालांकि इसके बाद भी इनकी कीमत पेट्रोल और डीजल गाड़ियों से बहुत ही ज़्यादा है। ऐसे में केंद्रीय परिवहन एवं राजगार राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने भरोसा दिलाया है कि अगले दो साल में इनकी कीमतें, इलेक्ट्रिक वाहन की कीमतें भी PetrolDiesel की तरह ही हो जाएंगी, यानी कि दस लाख के नीचे गाड़ियां मिलने लगेंगी। पेट्रोल कार और इलेक्ट्रिक कार की कीमतें एक समान हो जाएंगी, ये दावा मंत्री जी ने किया है। और फिलहाल दोनों गाड़ियों की कीमत में बहुत अंतर है, ये हमें भी पता है। वे सस्टेनेबिलिटी फाउंडेशन नाम की संस्था द्वारा आयोजित वेबिनार में बोल रहे थे और उन्होंने जैसा कि बताया जीएसटी सिर्फ पाँच प्रतिशत है ElectricVehicles पर। और गवर्नमेंट का मानना है, गवर्नमेंट का लक्ष्य ये है कि 2030 तक 2030 तक यानी कि लगभग नौ साल में तीस फीसदी प्राइवेट कार, सत्तर फीसदी कमर्शियल कार और चालीस फीसदी बसें इलेक्ट्रिक होंगी। यानी कि ये टारगेट रख रखा है गवर्नमेंट ने, इसमें कितना क्या कुछ रहता है ये दो सालों के अंदर पता चल जाएगा कि मार्केट की ओर बढ़ रही है। लेकिन हमें भी ये पता है भविष्य की ऊर्जा की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हम इलेक्ट्रिक वाहनों की तरफ जाएंगे ही, जाना ही पड़ेगा। चाइना जो पहले ही कर चुका है, अब इंडिया में भी इसकी बारी है, यानी कि हमें पहले ही तैयार हो जाना चाहिए।